बीजेपी वे कांग्रेस में अब इस मुद्दे पर काफी पर्मुकता से लड़ाई चल रही है कि इन दोनों में से कौन बड़ा हिंदुत्तुबादी है वे हिंदु भक्त हैं तथा पूजा पाट करने में भी माहिर हैं लेकिन इससे ये जरूर स्पस्ट होता है कि हिंदु धर्म को छोड़कर बाकी सभी धर्मों की ये दोनों पाटियां उपेक्षा कर रही हैं जो इनका ये कृत्य सविधान की मनसा के विरुद्ध भी है जबकि बीएसपी सभी धर्मों का एक बराबर सम्मान करती हैं क्योंकि अपने देश में अखेले या हिंदु धर्म को मानने वाले लोग भी नहीं रहते हैं बलकि मुस्लिम, सिख, इसाई, पार्सी वे बौध, आदिन विभिन धर्मों को मानने वाले लोग भी रहते हैं इसलिए इन दोनों पार्टियों को हिंदूओं की तरही अन्य सभी धर्मों का वे उनके मानने वाले लोगों के हितों का भी बराबर ध्यान रखना चाहिए। ये ही उचित होगा। इसके साथ हमारी पार्टि का ये भी मानना है कि देश में सभी धर्मों के इतिहासिक स्तलों वे रिकार्ड आदी का भी बराबर समान होना चाहिए। क्योंकि पिछले कुछ समय से धार्मित दुएस की भावना से जो अभिया इत्यासिक स्तलों वर्रिकार्ड आदी के साथ छेड़ चाड़ किया जा रहा है ये भी ठीक वर्न्याय संगत नहीं है इससे आपसी भाईचारावे सत्भाव पर भी काफी बुरा असर पढ़ड़ा है प्रभाव पढ़ड़ा है साथ ही इससे कानून विवस्ता भी दिगड़ती है महरास्ट स्टेट में अब ये सब कुछ हमें यहां देखने के लिए मिल रहा है और हालात इतने ज़्यादा खराब होगे हैं कि वहां अब राश्टपति शाषन लगाने की भी काफी मांग जोड पकड़ रही है इसके इलाबा पूरे देश में वह राजिस्तान एबं 36 गड़ कांग्रेसी साशित राज्ये में तथा तिलंगाना स्टेट की सरकार के साथ साथ मध्य परदेश में भी बीजेपी की डबल इंजन की सरकार में यहां खास कर दलितों आदिवासियों वे अन्य पिष्णे वर्गों का हर स्तर पर हो रहा शोशन तथा यहां भी बड़ ही गरीबी बिरोजगारी महगाई पर साथ ही गरीबों, मजदूरों, किसानों, करमचारियों अन्य महनत का स्लोगों का भी हो रहा उत्पीड़न आदि के विरुद अर्थात इन चारों राजों में इस वर्ष हो रहे विधान सबाम चुनाओं में इन जरूरी मुद्दों को लेकर हमारी पार्टी पूरी त्यारी के साथ इहां चुनाओं में उतर रही है इतना ही नहीं बलके सभी मामलों में यहां की जनता को जागरुक बनाने एवम चुनावी त्यारी के लिए भी बीएसपी केंदरी यूनिट ने पार्टी के नेशनल कोडिनेटर स्री आकास आनंदखों तथा इन चारों राज्यों के केंदरी कोडिनेटर पर राजे सबा सांसद स्री रामजी गोतन को भी मुखे तोर पर लगाया हुआ है जो मेरे दिशा निर्देशन में यहां इसी महिने से इन सभी जरूरी मुद्धों को लेकर पार्टी कारे करता संबेलन के जरिये अपना चुनावी अभ्यान भी सुरूर कर रहे हैं मुझे पूरी उमीद है कि इन चारों राज्यों में पार्टी के लोग यहां इस वर्स होने वाले विधान सभा आमचुनावों में पार्टी वे अपने हित में इनका जरूर लाब लेंगे मैं भी यहां विशेश तोर से ध्यान दूँगे वैसे आप लोगों को मालू है कि अभी कुछ दिन पहले मैं चलंगाना स्टीट में भी गही और वहां हैदराबाद में खास तोर से विधान सभाम चुनाव को लेकर बड़ी इतिहासिक रैली हुई जिसमें कई लाख लोगो की सुरुबात भी खर दी गई है और अब मैं ये भी कहना चाहूंगे खास कर यूपी वह उत्राखंड स्टेट में यहां बर्सों से लोगों की आस्ता के बने स्टलों को अर्थात मजारों आदी को जो ये कहकर अब भटाया जा रहा है कि मजारें सरकारी जमीनों पर बनी है इस से बीएसपी सह्मत नहीं है और इसका बीएसपी इसलिए विरोध करती है क्योंकि जब यहां मजारें सरकारी जमीनों पर बन रही थी तो तब उस समय यहां की सरकारों ने इनको बनने से क्यों नहीं रोका था भर्सों से मजारे बनी हुए और यका यक उनको तोड़ने का प्लान बना दिया गया तो ये तो ठीक नहीं है तो इसमें हमें राजनिती ज्यादा नजर आती है और अपने राजनितिक स्वार्त में किसी के धागमिक भाबनाओं को या और उनके आस्ता को ठेस पहुंचाए जा साथ ही पिछले कुछ समय से देश में लग जहाद जबरन धरम परिवर्तन आदी कराने को भी लेकर तथा इनकी आड में जो अब देश में धार्वी कुनमाद पैदा किया जा रहा है ये भी ठीक नहीं है जता जनता देश की जनता इनसे जरूर साबधन रहे हैं इसके लाब यूपी में विसेज कर अपरादियों का भी जो आपस में तानव चल रहा है तो इससे जनता में काफी दैसत व्याप्त है सरकार को इस और जरूर ध्यान देना चाहिए बीएसपी की ये सरकार को सला भी है अब मैं अपनी बाद यही समाप्त करती हूं धन्यबाद जैभीन व जैबर